मोबाइल के बाद अब टेलीविजन कैटेगरी में भी हर ब्रांड खुद को लगातार एक्सप्लोर कर रहे हैं। ऐसे में Vu भी कहां पर पीछे रहने वाला है। कुछ समय पहले Vu ने अपना नया smart TV Vu masterpiece glow QLED launch किया था, जो कि एक प्रीमियम मॉडल था और ये मॉडल 9000 से ज़्यादा कस्टमर के द्वारा खरीदा गया था और सभी कस्टमर ने इसको काफ़ी बेटर टीवी बताया था। अब इसी टीवी को बजट प्राइस के द्वारा Vu के द्वारा लॉन्च किया गया है और ये टीवी तीन स्क्रीन साइज में लॉन्च किया गया है, 50, 55 और 65 इंच। अब इस टीवी के बारे में सबसे बड़ी दिलचस्प बात यह है कि यहाँ पर Vu ने अपना नया glo panel इस टीवी के अंदर यूज किया है और कंपनी यहाँ पर दावा कर रही है कि इस पैनल के द्वारा आपको जो ब्राइटनेस है वो सामान्य किसी दूसरे टीवी के मुकाबले 60% ज़्यादा देखने को मिलेगी। सिर्फ इतना ही नहीं, यहाँ पर जो बिजली की खपत है वो भी सामान्य टीवी के मुकाबले काफ़ी कम आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। और इससे भी ज़्यादा दिलचस्प बात यह है कि Vu ने अपने इस टीवी में 104 वोट का सब वूफर इन बिल्ड दिया है। जी हाँ, यहाँ पर आपको 104 वोट का साउंड आउटपुट मिलता है जो कि टीवी के अंदर ऑलरेडी बिल्ट इन दिया गया है। अब आपको अलग से कोई भी साउंड बार खरीदने की जरूरत नहीं रहेगी। और मैं आपको बता देता हूं कि यहां पर इस प्राइस रेंज के अंदर आपको किसी दूसरी कंपनी के ब्रांड में इतना वोट का साउंड और सब वूफर तो बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। तो चलिए जान लेते हैं Vu के इस टीवी के प्राइस और बाकी स्पेसिफिकेशन के बारे में। मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं हमारे चैनल tu unboxing. तो जैसा कि मैंने आपको बता ही दिया है कि Vu के द्वारा तीन स्क्रीन साइज में इन टीवी को लॉन्च किया गया है, 50, 55 और 65 इंच, जिनके अंदर आपको मैक्सिमम 400 निट्स की ब्राइटनेस देखने को मिलेगी। इसके अलावा इस टीवी में आपको 94% का एनटीएससी का कलर गेमेट्स देखने को मिलता है, जो कि एक सामान्य 4K LED TV के मुकाबले काफी ज्यादा है। सिर्फ इतना ही नहीं, इस टीवी के अंदर आपको एम्बिएंट लाइट सेंसर भी देखने को मिल जाता है, जो कि आपके रूम की लाइट के अकॉर्डिंग आपके टीवी की ब्राइटनेस को भी एडजस्ट कर देता है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बता दूं कि जिस प्रकार से मान लीजिए आप रात के टाइम में रात को कोई मूवी देख रहे हैं और आपने अपने रूम की लाइट बंद कर रखी है, तो ऑटोमेटिक्स आपकी टीवी की जो ब्राइटनेस है वो थोड़ी सी यहाँ पर डाउन चली जाएगी। अगर आप दिन में अपने टीवी को वॉच कर रहे हैं जहां पर बाहर से सूरज की रोशनी भी आ रही है या फिर आपने लाइट भी रूम की चसा रखी है, तो ऑटोमेटिक्स आपके टीवी की ब्राइटनेस यहाँ पर बढ़ जाएगी। अब सिर्फ इतना ही नहीं, यहाँ पर आपको क्रिकेट मोड, सिनेमा मोड जैसे ऑप्शन भी देखने को मिल जाते हैं। अगर आप Vu के इस टीवी में क्रिकेट मोड को ऑन करके क्रिकेट देखते हैं तो वहां पर आपको बॉल की विजिबिलिटी 100% नजर आएगी। तो वहां पर जो क्रिकेट का आनंद है वो काफी बेटर तरीके से इस टीवी में आप ले सकते हैं। और सिनेमा मोड को इस्तेमाल करके कोई भी मूवी आप वॉच करते हैं तो वहां पर जो मूवी का आनंद है बिल्कुल सिनेमा के रूप में भी आप ले पाएंगे, क्योंकि यहाँ पर जो साउंड आउटपुट है वो भी आपको 104 वोट के सब वूफर के साथ मिल रहा है। इसके अलावा इस टीवी में आपको क्वाड कोर का प्रोसेसर और ड्यूल कोर का सीपीयू मिल जाता है। यहाँ पर आपको दो जीबी रैम और सोलह जीबी इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलती है। इसके अलावा इस टीवी में गूगल टीवी का इंटरफेस और हैंड्स फ्री वॉइस कंट्रोल का ऑप्शन भी आपको देखने को मिल जाता है। तो चलिए फाइनली अब हम व्यू के इन टीवी के प्राइस के बारे में बातें कर लेते हैं। तो सबसे पहले 50 इंच का जो मॉडल है वो आपको तैंतीस हजार नौ सौ निन्यानवे में देखने को मिलेगा। 55 इंच का मॉडल आपको अड़तीस हजार नौ सौ निन्यानवे और 65 इंच का मॉडल आपको सत्तावन हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में देखने को मिलेगा। मैं आपको बता देता हूं कि यहाँ पर 43 इंच का जो मॉडल है वो अभी से लॉन्च नहीं किया गया है, लेकिन ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि शायद आपको दशहरा से पहले या दशहरा के आसपास 43 इंच का जो मॉडल है व्यू का वो भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। ये सभी टीवी फ्लिपकार्ट पर अवेलेबल हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, आप चाहें तो वहां पर जाकर भी इन्हें चेकआउट कर सकते हैं। आपको व्यू के इस टीवी के बारे में क्या लगता है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे एक लाइक जरूर कीजिएगा। ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो आगे भी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। फिर मिलेंगे ऐसी ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।